हेलो दोस्तों, welcome back to my channel and I hope आप सभी स्वस्थ और मस्त हो। आज हम रिव्यू करेंगे बैंकिंग, इंफ्रा एंड एंटरटेनमेंट से रिलेटेड स्टॉक्स का। तो चलते हैं चार्ट्स पर और जान लेते हैं क्या लेवल सही होंगे बाइंग के और क्या टारगेट्स इसमें आ सकते हैं। अगर आपको नया डीमैट अकाउंट खोलना है दोस्तों तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में UPSTOX के लिंक पर जाकर आप अपना Free Demat Account खोल सकते हैं। दोस्तों हम लोग आ चुके हैं हमारे पहले स्टॉक पे जिसका नाम है GAYATRI PROJECTS LTD एंड आज की जो क्लोजिंग है ये 42.50 पैसे की आ चुकी है। इस स्टॉक को मैंने आपको सजेस्ट किया था एटीन्थ ऑफ जुलाई वाले दिन पे, तो हम लोग डेली चार्ट्स पर चलते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि सिक्सटीन्थ ऑफ जुलाई जो कि फ्राइडे का दिन था, क्लोजिंग थी 39.70 पैसे की। और इस वीडियो में मैंने आपको क्लियरली डिटेल में बताया है कि ये स्टॉक करता क्या है और आने वाले टाइम में हमें क्या टारगेट दे सकता है। तो यहाँ पे इस वीडियो में मैंने आपको जो टारगेट दिए थे 48 एंड 58 के, वो अचीव हो गए थे। आप क्लियरली देख सकते हो कि इस स्टॉक ने थर्ड ऑफ अगस्त को हमारा पहला टारगेट जो था 48 का था वो दे दिया था, 49.20 का हाई लग गया था। और उसके बाद इस स्टॉक ने वापस हमारे बाइंग लेवल्स के आसपास आकर, इनफैक्ट यहाँ पर देखिए हमारे बाइंग लेवल थे 39 के और यहाँ पर 34.10 के लोज लगाकर इस स्टॉक ने एक लंबी रैली दी जो कि हमारे सेकंड टारगेट्स भी अचीव हो गए थे, 60.70 की हाइज लगे। और उसके बाद इस स्टॉक ने देखिए यहाँ पे करेक्शन दिखाया था, बट एक बहुत ही अच्छे लेवल पे ही कंसोलिडेट कर रहा था और यहाँ पर ऐसा लग रहा था कि एक बड़ी अपमूव वापस आ सकती है। पर यहाँ पर आप देख सकते हो कि क्लियरली इस स्टॉक ने यहाँ पर 48 एंड 50 के लेवल्स बहुत अच्छे मेंटेन रखे थे, बट यहाँ पर ओवरऑल मार्केट्स में नेगेटिविटी के कारण यहाँ पर एक बहुत लंबा करेक्शन देखा जा रहा है। तो यहाँ पर घबराने की कोई बात नहीं है। अगर आप यहाँ पर थोड़ा सा पेशेंस रखोगे, ओवरऑल मार्केट्स ऐसा नहीं है कि all of a sudden down side जाने वाला है। तो यहाँ पे एक हेल्दी करेक्शन आ रहा है और हमारे बाइंग लेवल्स पे वापस ये स्टॉक आ चुका है। और अगर आप इसका लंबा चार्ट देखोगे, एक लॉन्ग टर्म चार्ट देखोगे, तो यहाँ पर जैसे मैंने आपको कई बार बताया है कि लॉन्ग टर्म में अगर कोई स्टॉक आपको हायर हाई और हायर लो वाला पैटर्न जो है ये मेंटेन रख रहा है तो यहाँ पर बहुत अच्छे साइंस है। बस आपको थोड़ा सा पेशेंस रखने की जरूरत है। यहाँ पर बहुत अच्छे लेवल्स पे अभी भी ये स्टॉक मिल रहा है। अगर आपको एक्यूमुलेट करना है लंबी अवधि के लिए तो एक बहुत अच्छा बेट है। मैंने आपको कई बार बताया है कि इंफ्रा स्टॉक्स आपको बहुत अच्छा रिटर्न्स आने वाले कुछ महीनों में दे सकते हैं। तो यहाँ पर बहुत ही अच्छे लेवल्स पे और लोअर लेवल्स पे GAYATRI PROJECTS हमें मिल रहा है, तो यहाँ पे एक्यूमुलेशन जरूर किया जा सकता है। हायर लेवल्स पे अगर ये स्टॉक 52 के लेवल्स निकालता है तो अपसाइड इस स्टॉक में हमें 60 टू 70 रुपीस की इजी टारगेट्स मिल सकते हैं। और अगर आप इसके प्री कोविड लेवल भी देखोगे तो यहाँ पे देखिए जनवरी फरवरी के आसपास ये स्टॉक जो है ये एटीज में ट्रेड कर रहा था। और अगर आप इसके लोज भी देखोगे नवंबर 2019 के, तो वो लोज जो है ये 60 रुपीज 70 रुपीज के आसपास है। तो यहाँ पर बहुत अच्छे लेवल्स अभी भी मिल रहे हैं। अपसाइड हमें 50% के टारगेट्स जरूर इस स्टॉक में आते हुए दिखते हैं। लोअर लेवल्स पे अगर ये स्टॉक थोड़ा सा कंसोलिडेट करता है तो एक बहुत अच्छी बाइंग लेवल्स हो सकती है GAYATRI PROJECTS में।
आने वाले टाइम में स्टॉक आपको 60, 70 एंड पॉसिबली 80 के भी टारगेट दे सकता है इन द लॉन्ग रन. एक बहुत अच्छा स्टॉक हमें बहुत अच्छे लेवल्स पे मिल रहा है, इस बात का जरूर ध्यान रखना। तो दोस्तों हम लोग आ चुके हैं हमारे सेकंड स्टॉक पे जिसका नाम है एनएमडीसी लिमिटेड एंड आज की जो क्लोजिंग है ये 149.15 पैसे की आ चुकी है। इस स्टॉक को मैंने आपको सजेस्ट किया था नाइनटीन्थ ऑफ जून। तो हम लोग डेली चार्ट्स पर चलते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हो कि 18 जून जो कि फ्राइडे का दिन था, क्लोजिंग प्राइस आई थी 178.20 पैसे की। और मैंने आपको इस वीडियो में क्लियरली बताया था कि अबाउट 200 इस स्टॉक में एक बहुत ही मेजर ब्रेकआउट हो सकता है। तो यहाँ पर इसके बाद ये स्टॉक देखिए, यहाँ पर डाउनवर्ड ट्रेजेक्टरी में स्टॉक ट्रेड कर रहा है। अगर आप देखोगे एक लंबी रैली के बाद स्टॉक ने लास्ट ईयर में यहाँ पर आप देख सकते हो कि सितंबर महीने से स्टॉक कंटिन्यूसली एक अप ट्रेंड में था और उसके बाद एक लंबी डाउनसाइड रैली आई है स्टॉक में। तो यहाँ पर घबराने की कोई बात नहीं है क्योंकि लॉन्ग टर्म चार्ट्स पे अभी भी इस स्टॉक में एक बहुत अच्छे लेवल्स आ चुके हैं। इस स्टॉक में यहाँ पर एक बड़ा ब्रेकआउट देखा गया था नाइनटीन्थ ऑफ अप्रैल में 135 140 के लेवल से इस स्टॉक ने देखिए यहाँ पर 213 तक के हाइज बनाए और उसके बाद ये स्टॉक देखिए वापस उन्हीं लेवल्स पे आके आप सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है। और अगर आप इसके लॉन्ग टर्म चार्ट देखोगे तो एक लंबा ब्रेकआउट इस स्टॉक ने दे दिया है और आने वाले टाइम में स्टॉक आपको वापस 200 के ऊपर अगर ये स्टॉक निकलता है तो यहाँ पे एक मेजर ब्रेकआउट एनएमडीसी में देखा जा सकता है। और ये स्टॉक कंटिन्यूसली डिविडेंड भी देता है, तो ये एक बोनस है इन्वेस्टर्स के लिए। बोनस इन द सेंस हमें एक यहाँ पे एक एड ऑन मिलता है कि ये स्टॉक हमेशा आपको बोनस देते रहता है और ये एक तगड़ा बोनस देता है। आप देख सकते हो पांच रुपए, देखिए सात रुपए सत्तर पैसे के आसपास के डिविडेंड्स दिए। तो यहाँ पे डिविडेंड्स बहुत ही अच्छे देता है एनएमडीसी। सपोर्ट के आसपास है, बहुत अच्छे लेवल्स आ सकते हैं इस स्टॉक में अगर ये स्टॉक 180, 188 के ऊपर क्लोजिंग देने में सक्सेसफुल होता है तो। तो एनएमडीसी के ऊपर आपको जरूर ध्यान रखना चाहिए। बहुत अच्छे लेवल्स पे अभी ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है। जिन्होंने इन लेवल्स पे बाइंग कर रखी है तो यहाँ पर देखिए थोड़ा सा समय लगेगा, ऐसा नहीं कि ओवरनाइट यहाँ पे स्टॉक भाग जाएगा, बट यहाँ पे थोड़ा सा समय और लेगा, बट आपको बहुत अच्छे रिटर्न्स ये स्टॉक दे सकता है। अपसाइड यहाँ पर देखिए अभी के लिए 140, 150 के आसपास ये स्टॉक मिल रहा है, तो फॉर शॉर्ट टर्म ये स्टॉक आपको 170, 180 के टारगेट दे सकता है। अगर ये स्टॉक 188 के ऊपर क्लोजिंग देने में सक्सेसफुल होता है तो यहाँ पर आपको एक मेजर ब्रेकआउट दिख सकता है जो इस स्टॉक को आपको 200 से लेकर 230 तक ले जा सकता है। तो इन टारगेट्स के लिए यहाँ पर वेट कीजिएगा। एनएमडीसी में आपको बहुत अच्छे लेवल्स आते हुए दिख सकते हैं। कई दोस्त जो है ये वीडियोस तो देख रहे हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं कर रहे। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी भी इंफॉर्मेटिव लग रही है तो आप मुझे सपोर्ट कर सकते हो। इस आई बटन पे क्लिक करके मेरे चैनल को subscribe and bell notification on कर लीजिए ताकि आपको मेरे चैनल से रिलेटेड सारे अपडेट्स टाइम टू टाइम मिलते रहे और मुझे भी मोटिवेशन मिलती रहेगी आपके लिए ऐसे अच्छे वीडियोस बनाने के लिए। तो फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों हम लोग आ चुके हैं हमारे तीसरे स्टॉक पे जिसका नाम है punjab national bank एंड आज की जो क्लोजिंग है ये 43.10 पैसे की आ चुकी है। इस स्टॉक ने अगर आप देखोगे तो 48.20 के जो हाइज हैं ईयरली हाइज इसी हफ्ते में टेस्ट किए हैं और इस स्टॉक में थोड़ा सा यहाँ पे देखिए करेक्शन आया है, जो कि यहाँ पे कई सारे बैंक्स में आया है। तो यहाँ पे बहुत अच्छे लेवल्स पे अभी भी ये स्टॉक मिल रहा है। अगर आप देखोगे तो यहाँ पे मैंने आपको ये वीडियो जो है ये नाइन्थ ऑफ मार्च में बना के दी थी, तभी प्राइस थी 41.75 के आसपास। तो हम लोग डेली चार्ट्स पर चलते हैं और एग्जैक्ट प्राइस देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए एट्थ ऑफ मार्च की क्लोजिंग प्राइस थी 41.75 और यहीं पर मैंने आपको बताया था इस वीडियो में अगर ये स्टॉक 44 के ऊपर निकलता है तो 48 एंड 58 के लेवल्स आ सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए उसके बाद इस स्टॉक ने कई दिनों तक 35 एंड 45 के बीच में बहुत देर तक कंसोलिडेशन किया। इनफैक्ट यहाँ पर देखिए 45 के हाइज लगे और यहाँ पे वापस ये स्टॉक एक डाउन साइड करेक्शन में आया, 35 के लोज लगे, वापस ये स्टॉक ऊपर गया, वापस नीचे 38 के लेवल्स पे आया और अब ये जब 45 के लेवल्स क्रॉस करके 48 के लेवल्स दिखा चुका है, वापस अपने ब्रेकआउट लेवल्स रिटेस्ट कर रहा है। तो एक बहुत अच्छे लेवल्स पे ये स्टॉक अभी भी है। अगर आप इसके लॉन्ग टर्म चार्ट देखोगे तो यहाँ पे देखिए फर्स्ट टाइम आफ्टर पेंडेमिक इस स्टॉक ने 48 के लेवल दिखा है और क्लोजिंग भी समवेयर अराउंड यहाँ पे देखिए 43 44 के ऊपर अगर ये क्लोजिंग दे देता है तो एक बहुत ही अच्छी क्लोजिंग मानी जाएगी, क्योंकि यहाँ पर देखिए प्रीवियस एक साल में कभी भी इस स्टॉक ने 43 या 44 के ऊपर क्लोजिंग नहीं दी है और इस हफ्ते को क्लोज होने में अभी भी दो दिन का समय बाकी है। तो Punjab national bank में अभी भी एक बहुत अच्छा सिनेरियो बन रहा है कि अगर ये स्टॉक 43 या 44 के ऊपर क्लोजिंग देने में सक्सेसफुल होता है तो एक बहुत अच्छे लेवल्स बाइंग के बन जाएंगे, क्योंकि आने वाले समय में ये स्टॉक आपको एक बहुत बड़ी अपसाइड मूव दे सकता है, क्योंकि एक लंबे कंसोलिडेशन के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो हायर हाई और हायर लो वाला पैटर्न तो है जरूर, पर यहाँ पे एक लंबा कंसोलिडेशन हो चुका है और एक ब्रेकआउट देने की यहाँ पे कोशिश चल रही है। अगर ये ब्रेकआउट होता है 44 के ऊपर क्लोजिंग आती है तो आने वाले टाइम में आपको इस स्टॉक में 55 से लेकर 60 के टारगेट्स इजीली मिल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पे प्री कोविड लेवल जो है 60 64 के हैं, तो ये इजीली आ सकते हैं। लेवल्स के लिए आप इसमें होल्ड कर सकते हो अगर आपने इस स्टॉक में बाइंग कर रखी है। और अगर आपको फ्रेश एंट्री लेनी है तो थोड़ा सा लंबा नजरिया रखिएगा Punjab national bank में, क्योंकि यहाँ पर देखिए स्टॉक ने अगर ये कंसोलिडेशन में जाता भी है तो ज्यादा नीचे नहीं जाएगा, 35 38 के लेवल्स तक आके वापस ये स्टॉक बाउंस कर सकता है और जब ये बाउंस करेगा तो आने वाले टाइम में 48 के लेवल्स इजीली निकालेगा और जो इसके प्री कोविड लेवल्स हैं ये 60 64 तक ये जरूर जाते हुए दिखता है मुझे Punjab national bank. PSU sector का एक बहुत ही अच्छा स्टॉक अच्छे लेवल्स पे मिल रहा है, इसको जरूर एक्यूमुलेट कीजिएगा, बहुत अच्छे लेवल्स आने वाले टाइम में ये दिखा सकते हैं। तो दोस्तों हम लोग आ चुके हैं हमारे फोर्थ एंड फाइनल स्टॉक पे जिसका नाम है zee entertainment लिमिटेड एंड आज की जो क्लोजिंग है ये 320.5 पैसे की आ चुकी है। इस स्टॉक को मैंने आपको सजेस्ट किया था 220 के लेवल्स पे बैक इन नाइनटीन्थ जनवरी में। तो हम लोग डेली चार्ट्स पर चलते हैं और प्राइस देख लेते हैं कि यहाँ पर एग्जैक्टली प्राइस क्या थी। तो अगर आप देखोगे नाइनटीन्थ ऑफ जैन की अगर क्लोजिंग प्राइस भी देखोगे तो 325 या 324 के आसपास ये स्टॉक ट्रेड कर रहा था और मैंने आपको यहीं पर वीडियो बना के दी थी। अगर ये वीडियो नहीं देखी है इस आई बटन पे क्लिक करके जरूर देख लेना, क्योंकि इसके बाद इस स्टॉक ने हमें बहुत दिनों तक बहुत अच्छे चांसेस भी दिए। 180, 170 के लेवल्स इनफैक्ट इस स्टॉक ने देखिए अगस्त महीने में 167, 170 के आसपास ये स्टॉक ट्रेड कर रहा था और अचानक से इस स्टॉक में एक न्यूज आई यहाँ पर, उसके कारण इस स्टॉक ने हमें 362 के हाइस बनते हुए दिखे। यहाँ पे देखिए ट्वेंटी थर्ड ऑफ सितंबर इस स्टॉक ने 362.90 के हाइस बनाए और हमें मोर देन 70 टू 80% के प्रॉफिट ये स्टॉक दे रहा था। तो ये जो न्यूज थी वो ये थी कि यहाँ पे zee entertainment अब ये इंडियन कंपनी नहीं रही है, ये एक मल्टीनेशनल कंपनी बन गई है। तो यहाँ पर इसीलिए यहाँ पे बहुत अच्छे इन्वेस्टर्स आ रहे हैं और बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट इस स्टॉक में किया जा रहा है। तो यहाँ पे एक बहुत अच्छे लेवल्स पे ये स्टॉक अभी भी ट्रेड कर रहा है। अगर इस स्टॉक ने 120 या 125 के ऊपर क्लोजिंग देने में सक्सेसफुल होता है तो आने वाले टाइम में ये स्टॉक आपको 360 से 400 के लेवल्स भी दिखा सकता है। तो बाइंग जोन अगर आपको ये स्टॉक 300 के लेवल्स पे मिलता है तो एक सेफर बाइंग लेवल्स होने वाले हैं 300 से 310 के। और ऊपर की तरफ अगर ये 325 के ऊपर क्लोजिंग देने में सक्सेसफुल होता है तो आपको 360 से 400 के टारगेट्स ये स्टॉक इजीली दे सकता है। तो इन टारगेट्स के लिए आप बाइंग कीजिएगा zee entertainment में, आने वाले टाइम में 400 के टारगेट्स ये जरूर दे देगा। तो ये थी आज की रिव्यू वीडियो दोस्तों। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई है और अगर पसंद आई है तो प्लीज लाइक का बटन दबा दीजिएगा एंड कमेंट सेक्शन में मुझे लिख करके जरूर बताइएगा आपको ये वीडियो कैसा लगा, या फिर आपके कोई भी डाउट्स होंगे किसी भी स्टॉक को लेकर तो आप पूछ सकते हो। जितने जल्दी हो सके उतने जल्दी रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay safe and have a good day. Thank you.